हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने mehra EduTech यूट्यूब चैनल में। आप सभी को पता होगा जो आपका RSCIT का एग्जाम है 16 अक्टूबर को आयोजित किया जा रहा है, जो वर्धमान महावीर खुला विश्वविद्यालय कोटा द्वारा आयोजित किया जाता है। अगर दोस्तों आप RSCIT की तैयारी कर रहे हो तो यह क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों पास होने की फुल गारंटी है, साथ में आप 80 से 90% स्कोर भी प्राप्त कर सकते हो अगर आप हमारी कंप्लीट मॉडल पेपर सीरीज देखते हो तो। तो स्टार्ट करते हैं आज क्लास को पास की गारंटी के साथ। क्वेश्चन नंबर एक, कंप्यूटर का वह भाग जिसे देखा और छुआ जा सके उसे कहा जाता है सॉफ्टवेयर हार्डवेयर। तो दोस्तों उसे हार्डवेयर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी कंप्यूटर सिस्टम की एक सीमा है? स्पीड, शुद्धता, परिश्रम या बुद्धि का अभाव। तो बुद्धि का अभाव है जो कंप्यूटर की सिस्टम की एक सीमा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेसिक एप्लीकेशन का उपयोग किस क्षेत्र में किया जाता है? व्यापार, शिक्षा, चिकित्सा विज्ञान, बैंकिंग, इंडस्ट्री या उपयोग सभी। तो उपयोग सभी में है जो बेसिक एप्लीकेशन का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूजर उपयोगकर्ता से सूचना का आदान प्रदान करता है सिस्टम सॉफ्टवेयर के माध्यम से। बिल्कुल सही है, यानी सिस्टम सॉफ्टवेयर के माध्यम से आदान प्रदान करता है सूचनाओं का। कंप्यूटर परिणाम को खालिस्तान के माध्यम से प्रदर्शित करता है इनपुट आउटपुट, यानी कि आउटपुट के माध्यम से प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रैम के दो प्रकार होते हैं, डायनेमिक रैम, स्टैटिक रैम, यानी कि दोनों प्रकार सही हैं, तो सी ऑप्शन है जो सही राइट आंसर इसका। नेक्स्ट, कंट्रोल एल्टर की को कहा जाता है कॉम्बिनेशन, टोंगल, फंक्शन या संख्यात्मक। तो इनको दोस्तों कॉम्बिनेशन कीज है जो कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी विशेष फीचर को ऑन ऑफ करने के लिए इस्तेमाल की जाती है कैप्स लॉक, नम्स लॉक या स्क्रॉल लॉक। तो उपयोग सभी, तो इसका डी ऑप्शन है जो राइट है, यानी इस तीनों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, कंप्यूटर में जो जो स्टिक्स को उपयोग में लिया जाता है किसके लिए? गेम्स के लिए, स्कैनर, प्रिंटिंग या टाइपिंग के लिए। तो गेम्स के लिए प्रयोग किया जाता है जो स्टिक्स का। नेक्स्ट, एटीएम से निकलने वाली रसीद की छपाई में खालिस्तान प्रिंटर का काम लिया जाता है। तो इनमें दोस्तों थर्मल प्रिंटर का है जो यूज किया जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, एक वस्तु को मशीन द्वारा विशिष्ट रूप से पहचानने का तरीका है बारकोड, यानी कि बारकोड के माध्यम से वस्तु को मशीन है जो पहचानती है। नेक्स्ट, यूजर आउटपुट की सॉफ्ट कॉपी देख सकता है मॉनिटर से, बिल्कुल सही, यानी मॉनिटर से है जो सॉफ्ट कॉपी देख सकता है। नेक्स्ट, एच टी एम एल का प्रयोग खालिस्तान बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है मशीनी भाषा प्रोग्राम, उच्च स्तर भाषा, वेब पेज या वेब सर्वर। तो किसके लिए प्रयोग किया जाता है? तो इनमें दोस्तों वेब पेज बनाने के लिए प्रयोग है जो किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्मृति स्थान से डेटा कॉपी करने की प्रक्रिया को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? रीडिंग कहा जाता है, बिल्कुल सही है, यानी कि रीडिंग कहा जाता है। सी ऑप्शन है जो राइट आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सूचना का समूह क्या है? प्रिंटर, रास्ता, फाइल। तो फाइल को है जो सूचनाओं का समूह है कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सीडी डीवीडी में फाइल को कॉपी करने की प्रक्रिया को कहा जाता है। स्टोरिंग, बर्निंग, पेस्टिंग या कटिंग, क्या कहा जाता है? इसको दोस्तों बर्निंग कहा जाता है। यानी सीडी और डीवीडी में फाइल को कॉपी करने की प्रक्रिया है उसको बर्निंग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे ज़्यादा प्रचलित ऑपरेटिंग सिस्टम है कौन सा है? M S DOS, Unix, Windows या उपरोक्त सभी। तो सबसे ज़्यादा प्रचलित है जो आपका यानी कि विंडोज है, विंडोज है जो सबसे ज़्यादा प्रचलित है। नेक्स्ट, एम पी फोर है, एम पी फोर क्या है? वीडियो फॉर्मेट, बिल्कुल, यानी सी है जो राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्य कीबोर्ड में कुल कितने फंक्शन कीज होते हैं? तो सामान्य कीबोर्ड में बारह फंक्शन कीज है जो होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, टास्क बार में क्लॉक के दूसरी तरफ के बटन और सिस्टम ट्रे को कहा जाता है, यानी क्या कहते हैं? Icon, menu bar, start button. तो इनको दोस्तों स्टार्ट बटन है जो कहा जाता है। ठीक है, चलते अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर इक्कीस, आइकन को रिप्रेजेंट करने के लिए जो लिंक होता है उसे कहा जाता है, उसे दोस्तों शॉर्टकट आइकन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आप खालिस्तान प्रोग्राम की मदद से पिक्चर फाइल को अन्य फाइल फॉर्मेट में सेव भी कर सकते हैं, वर्डपैड, पेंट, टाइपिंग या उपयुक्त सभी। ठीक है, तो पेंट के माध्यम से आप सेव कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉड्यूलेटेड डीमॉड्यूलेटेड का संक्षिप्त रूप है मोडेम, बिल्कुल सही है, एम ओ से होगा मोडेम एंड डी एम से होगा डीमॉड्यूलेटेड, तो मोडेम इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आज का ईमेल सिस्टम किस मॉडल पर कार्य कर रहा है? ठीक है, टाइपिंग मिस्टेक है, कर रहा है, स्टोर फॉरवर्ड के माध्यम से मॉडल पर कार्य कर रहा है, तो इसका राइट ये है जो बिल्कुल राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीमेल में नया ईमेल भेजने के लिए किस पर क्लिक करेंगे? ठीक है, inbox, compose, set, set mail या स्पैम पर, तो किस पे क्लिक करेंगे? तो इस पे दोस्तों आप कंपोज पर क्लिक करेंगे, यानी कि बी है जो राइट ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी भी वेबसाइट को एक्सेस करने पर सबसे पहले खुलता है, ठीक है, तो सबसे पहले दोस्तों होम पेज है जो ओपन होता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी सबसे अधिक गति की मोबाइल संचार तकनीकी है? तो फोर जी एल टी है जो सबसे अधिक गति की मोबाइल संचार तकनीकी है। नेक्स्ट, यूजर के बारे में सूचना संग्रहित करने वाली खालिस्तान कहलाती है, क्या कहलाती है दोस्तों? Web, web file, cookies, website या टेम्पलेट। तो ये आपकी कुकीज है जो कहलाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से सर्च इंजन नहीं है? गूगल, बिंग और दोनों ये आपके दोनों हैं जो, यानी कि ए और बी है जो सर्च इंजन है, बट जो फेसबुक है जो सर्च इंजन नहीं है।
नेक्स्ट, क्रेडिट कार्ड को कौन जारी करता है? बैंक, वित्तीय संस्था या दोनों? बिल्कुल सही है, दोनों ही है जो क्रेडिट कार्ड को है जो जारी करते हैं, यानी कि इसका सी ऑप्शन है जो बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट, ऑनलाइन टिकट बुक करने के लिए वेबसाइट पर जरूरत होती है यूजर आईडी एंड पासवर्ड दोनों की। बिल्कुल सही है, एंड दोनों की ही जरूरत होती है, यूजर आईडी एंड पासवर्ड की। नेक्स्ट क्वेश्चन, हॉटस्पॉट के लिए किस कनेक्टिविटी की आवश्यकता होती है? वाईफाई, ब्लूटूथ या इंफ्रारेड या उपयुक्त सभी? तो हॉटस्पॉट के लिए वाईफाई की है जो आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ड प्रोसेसिंग के द्वारा विकसित किया गया है, तो वर्ड प्रोसेसिंग को किसके द्वारा यानी विकसित किया गया है? तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के द्वारा विकसित किया गया है इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेज का बॉर्डर जोड़ने या हटाने के लिए प्रयोग करेंगे, तो किसका प्रयोग करेंगे? तो पेज बॉर्डर्स का प्रयोग करेंगे, यानी ये है जो राइट है। आज का लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, आपके पिछले कार्य के परिणाम को पहले जैसी स्थिति में बदल देता है, अंडू कमांड, रिंडू कमांड या दोनों या शिफ्ट। ठीक है, तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। अगर नहीं पता है तो कमेंट सेक्शन जाके चेक कीजिए, वहाँ पे राइट आंसर है जो मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अन्य अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you दोस्तों।